Hello friends and welcome back to CodeMyth YouTube channel and welcome back to Python master class series. And इस लेक्चर में हम लोग जो लेक्चर 13 में सीखे थे ternary operator का कंसेप्ट, उसका हम लोग इम्प्लीमेंटेशन पार्ट जो हम लोग देखने वाले थे। तो जैसा हमने थियोरेटिकल कंसेप्ट को समझा था, सिमिलर वे में हम लोग इस चीज़ को इम्प्लीमेंट करेंगे जिससे हमारा theoretical concept and practical concept दोनों लिंक हो सके काफ़ी अच्छे से। ठीक है, तो पहले हम लोग क्लिक करेंगे न्यू फाइल के ऊपर और यहाँ पे हमें सेलेक्ट करना है पाइथन फाइल एंड यहाँ पे हमें एक विंडो जो है वो ओपन हो जाएगा और इसके अंदर ही हमें कोड को लिखना है। सो, इस कंसेप्ट को समझने के पहले पहले जैसे मैंने आपको बताया था कि हम लोग यूजर से एक इनपुट लेंगे। हमारा सिनेरियो क्या है, हम लोग यूजर से इनपुट लेंगे, वो क्या रहेगा, इनपुट एज रहेगा। उस एज के बेसिस पे हम लोग पहले if else block को लिखेंगे। ठीक है, उसी ब्लॉक को फिर हम लोग ternary operator में कन्वर्ट करेंगे। ठीक है, तो ये हमारा जो है वो सिनेरियो है और इसको हमें इम्प्लीमेंट करना है to understand the concepts of ternary operator. तो यहाँ पे मैं एक वेरिएबल डिक्लेयर करूँगा एज, और यूजर से इनपुट लेने के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं, इनपुट फंक्शन का। तो यहाँ पे मैं करूँगा इनपुट इंटर एज। ठीक है, यूजर क्या करेगा, एज को एंटर करेगा। जैसे एज को एंटर करेगा तो उसका जो टाइप रहेगा अभी वो क्या रहेगा, स्ट्रिंग फॉर्मेट में। तो हम लोग स्ट्रिंग को इंटीजर में कन्वर्ट करने के लिए type conversion from lecture number 11 जो हम लोग यूज़ करने वाले हैं। So if int age is greater than 18, तो यहाँ पे डालेंगे हम लोग कॉलन, और हमने यहाँ पे एक वेरिएबल डिक्लेयर किया था टिकट प्राइस को। तो हम लोग यहाँ पे क्या कर सकते हैं, यहाँ पे कर सकते हैं ticket price is equal to 20। ठीक है, ticket price is equal to 20। अगर हमारा कंडीशन फॉल्स होता है, यहाँ पे एल्स, एल्स करेंगे हम लोग टिकट प्राइस को सपोज 5 कर देते हैं एज पर आवर इम्प्लीमेंटेशन और एज पर आवर प्रेजेंटेशन। तो टिकट प्राइस को हमने क्या कर दिया 20, अगर जो भी यूज़र ने इनपुट किया एज को, अगर उसका वैल्यू ग्रेटर देन 18 है, और यहाँ पे हम लोग इस चीज़ को प्रिंट कर लेंगे using F string method. So यहाँ पे योर टिकट प्राइस इज, और यहाँ पे ओपन एंड क्लोज कर लिए ब्रेसेस, और यहाँ पे हम लोग क्या डालेंगे टिकट प्राइस। ठीक है, तो कुछ इस तरीके से कोड को हमने इम्प्लीमेंट कर लिया। इसको हम लोग सेव कर लेते हैं पाइथन लेक्चर, यहाँ पे क्या डालेंगे हम लोग ternary operator, सेव कर लेते हैं। ठीक है, कोड को रन करते हैं हम लोग यहाँ पे, और यहाँ पे हम देखेंगे यूजर से हम लोग इनपुट को एक्सेप्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पे मैं डालता हूँ सपोज 20, तो टिकट प्राइस क्या हो गया 20। मैं कोड को वापस से रन करता हूँ और इस टाइम पे मैं डालता हूँ एज को 17, तो टिकट प्राइस क्या हो गया 5। तो हमारा कोड जो है प्रॉपरली चल रहा है। अब इसी कोड को हम लोग ternary operator में कन्वर्ट करेंगे। सो कोड जो है Code in ternary operator, ternary operator इसको सेव कर लेता हूँ। और Ternary operator में कोड को मैं ट्रांसफॉर्म करने के लिए जो है पहले मैं एक वेरिएबल जो है वेरिएबल नेम यूज़ करूँगा, फिर इक्वल टू, और यहाँ पर मैं वो वैल्यू डालूंगा जो कि कंडीशन ट्रू होने पे इस वेरिएबल के अंदर सेट होना चाहिए। तो यहाँ पे क्या डालूंगा मैं 20, बिकॉज कंडीशन अगर ट्रू होता है तो 20 डालूंगा। और फिर यही लाइन ऑफ कोड को मुझे क्या करना है, कॉपी करना है एज इट इज़। 20 के बाद स्पेस देना है, फिर यहाँ पे ये डालना है और यहाँ पे एल्स 5, ठीक है। तो ये हमारा कोड जो है सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुका है। अगर यहाँ पे हम लोग प्रिंट करेंगे वैल्यू को, फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं वैल्यू को प्रिंट करता हूँ, जो टिकट प्राइस इज, यहाँ पे डालता हूँ कॉलन, जिसे हम लोग डिस्टिंग्विश कर सके। कोड को रन करते हैं, यहाँ पे डालता हूँ सपोज 17, your ticket price is 5, your ticket price is 5। अगर मैं कोड को वापस रीरन करूँ और यहाँ पे डालूँ मैं 29, तो your ticket price is 20, your ticket price is 20। तो सेम लाइन ऑफ कोड को हम लोग, ये जो चार लाइन का कोड था इसको हमने सिंगल लाइन में कन्वर्ट कर दिया। तो यही Ternary operator का फ़ायदा होता है कोड को कंसाइज करने के लिए, कोड को छोटा करने के लिए, जिससे हमने समझने में थोड़ा ईजी पड़ जाए। और ट्राई कीजिए, मोस्टली कभी-कभी क्या होता है कि Ternary operator के कोड को थोड़ा समझने में थोड़ा दिक्कत होता है। तो अगर आप अगर ट्राई करना चाहते हैं कि इफ एल्स ब्लॉक को Ternary operator में कन्वर्ट करो, नो प्रॉब्लम, बट थोड़ा सोच समझ के हमें यूज़ करना चाहिए Ternary operator को, ठीक है। ये मेरा एक एडवाइस था। तो बस दोस्तों आज के लिए इतना ही। आई होप आपको काफ़ी अच्छा लगा रहेगा Ternary operator के कंसेप्ट्स को। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइए, जितना हो सके उतना मुझे सपोर्ट दिखाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए कंसेप्ट्स के साथ। Till then take care and bye bye. जय हिंद।